हेलो फ्रेंड्स, हमारे channel non stop love stories in Hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं रितु आप सभी के लिए एक नई स्टोरी के साथ। दोस्तों, स्टोरी स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे channel non stop love stories in Hindi को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। इससे हमारे हमें एक बार फिर से हिम्मत मिलती है आप सभी के लिए एक और प्यारी सी स्टोरी लाने की। तो दोस्तों, आप सभी हेडफोन्स लगा लें और इस स्टोरी का मज़ा आराम से लें। मेरा दावा है कि ये स्टोरी आपके दिल को छू लेगी। तो दोस्तों, मैंने सुना है कि इंसान जैसा सोचता है उसके साथ वैसा ही होता है, इसलिए इस चैनल पर हम आप सभी के लिए लव स्टोरीज लेकर आते हैं। दोस्तों, स्टोरी का नाम है हम। आज की हमारी स्टोरी का नाम है हम। ये कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित है। किसी का कोई ऑब्जेक्शन नहीं था, इसलिए इस कहानी के सभी पात्रों का नाम रियल है। मतलब जितने भी इसमें हैं प्ले कर रहे, जितने भी करेक्टर्स हैं इसमें, उन सभी के नाम और जो प्लेसेस हैं वो सब रियल हैं। तो दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान से सुने और मुझे ये भी पता है कि जिनके साथ ये घटी है वो भी इस कहानी को सुनेंगे। आज की कहानी का नाम है हम। मेरा नाम है अरविंद और मैं तेरह साल का हूँ। सिक्स क्लास में पढ़ता हूँ। हमारे स्कूल का नाम है कैलवरी चर्च पब्लिक स्कूल। ये एक प्राइवेट स्कूल है जो सिक्स क्लास तक है और हम हमारा जो है मतलब बैच वो सबसे बड़ा क्लास मतलब स्कूल में गिना जाता है। यहाँ पर छोटा सा स्कूल है, तो स्कूल की मतलब यह चर्च की तरफ से स्कूल है। तो पहले जो ये बात है 1988 की, 80 के दशक की बात है दर्शकों। तो इस टाइम में ज़्यादा जो बड़े स्कूल कम ही हुआ करते थे और वैसे भी लोग जितना हो सके अपने बच्चों को पास-पास के स्कूलों में ही डालते थे। और ये स्कूल बड़ा प्यारा सा था। हमारी जो टीचर थी उसका नाम था कविता। कविता मैम जो हमारी टीचर कम थी लेकिन हमारी माँ जैसी थी वो। उसकी उम्र वैसे तो बाईस साल की थी, छोटी थी वो, लेकिन वो हमारे को बहुत मतलब बच्चों जैसे हमें अपने साथ रखती थी। तो उस टाइम में आपको मैं इतना भी बता दूं कि उस टाइम में जो स्कूल थे, कॉमन जो स्कूल थे, उनमें पीरियड्स नहीं लिया हुआ करते थे। जैसे आजकल पीरियड्स होते हैं ना, फर्स्ट पीरियड मैथ का, सेकंड हो गया इंग्लिश का, ऐसे। उस टाइम में एक ही टीचर होती थी और वो पूरी क्लास को सारा दिन पढ़ाती थी। इवन रिसेस के भी बाद उसी मैडम की बारी आती थी। और कभी-कभी कोई अगर टफ है सब्जेक्ट, जैसे कोई मैथ या साइंस, तो हो सकता था, मतलब हमारे स्कूल में ऐसा था नहीं, कभी-कभी कोई दूसरा टीचर आता था पढ़ाने के लिए, लेकिन हमारे स्कूल में कभी ऐसा हुआ नहीं, दूसरे स्कूलों में ऐसा होता था।
और ये तो था हमारा स्कूल का। अब मैं आपको थोड़ा सा अपने बारे में बता दूं। मेरा बेस्ट फ्रेंड का नाम है लाडी। लाडी मेरे से थोड़ा बड़ा है, इक्कीस बाईस साल का होगा। वो लाडी जो है वो हमारा एक्चुअली ड्राइवर है। वो दिल, दिल्ली में जो 84 के दंगे हुए थे ना, जिसको पंजाबी में या हिंदी में चौरासी के दंगे कहते हैं अपने इंडिया इंडिया के, उस टाइम के वो दंगों से भाग कर पंजाब आ गया था। पंजाबी था वो। तो यहाँ पर मेरे पापा ने उसको ड्राइविंग की जॉब दे दी थी। अपना हमारा पास वो ड्राइवर था, उसके साथ मेरी बहुत बनती थी। तो उस टाइम में एटीज़ के टाइम में ना दोस्तों ऐसा हुआ करता था, जो कि घर के जो काम करने वाले होते थे ना, उनको हम लोग कभी अपने नौकर नहीं समझते थे। जैसे आजकल के बच्चे मतलब बहुत रोब जमाते हैं ना अपने नौकरों पे, ऐसा कुछ नहीं था उस टाइम में। उस टाइम में हम लोगों को ऐसा लगता था जैसे ये हमारे सबसे अच्छे दोस्त हैं। हम लोग इनको अपने दोस्तों जैसे रखते थे। और जो लेडीज़ होती थी वो भी ना, अगर मम्मी की एज की है तो फिर वो मम्मी के साथ भी फ्रेंड जैसे रहती थी, और जो अगर छोटी एज की है तो वो बहनों के साथ ऐसे, मतलब ऐसा टाइम था वो। आजकल का जैसे है ना, आजकल नौकरों को बहुत बुरी तरह ट्रीट करते हैं, ऐसा कुछ नहीं था उस टाइम में। तो अब क्लास की बात आपको अगर मैं बताऊं तो हमारी जो क्लास थी ना, उसमें जो मैं जिसमें इंटरेस्ट लेता था बचपन से ही, उसका मैं इस स्कूल में बचपन से ही पढ़ा था। तो लेकिन जो हमारी कविता मैम थी वो हमारे को सिक्स क्लास में लगी थी। उसने तो हमारे जैसे मतलब हमारे क्लास में उसने एक अलग सा ही दौर चला दिया था। वो क्या करती थी, वो लड़कियों से राखी वाले दिन हम सभी लड़कों को राखी बंधवाती थी। और मतलब हम लोग सारे एक दूसरे को भाई बहन जैसे, इतना ज़्यादा प्यार था ना हमारा। लेकिन मैं डरता था कहीं मेरे को ये राखी ना बांध दे गीता, तो मैं राखी वाले दिन तो नहीं आता था। लेकिन वैसे मैं बाकी सभी लड़कियों को, सोनिया को छोड़ के और गीता को छोड़ के, मैं सभी को अपनी बहन जैसे ही समझता था। मतलब हमारे क्लास में आपस में बहुत ही ज़्यादा प्यार था दोस्तों। ऐसे तो मैं आजकल के दौर में तो मैंने ऐसा देखा नहीं है वैसे। लेकिन अब मैं आपको अपने फ्रेंड्स के और क्लासमेट्स के बारे में, क्लास फेलोज़ के बारे में, सबके बारे में बताता हूँ, ठीक है। जो मेरी जो क्लास की जो गर्ल है, एक का नाम है गीता, वो बारह साल की है। उसके काफ़ी लंबे बाल हैं, थोड़ी सी हल्की सी फैटी सी है, प्यारी सी है। तो ये बहुत ही गरीब घर से बिलोंग करती है। जो इसके पापा है ना, वो जो माता पे जाते ना लोग, वहाँ पर इसके पापा जो लोगों की मसाज करते थे, टांगों की, कान साफ करते थे। और ये शर्माती नहीं, सबके सामने ही बोल देती है कि हाँ हम इतने गरीब हैं, मेरे पापा ऐसे काम करते हैं, हम लोगों से तो फीस भी कहती मेरे से कितनी मुश्किल से हम लोग देते हैं। हालांकि हमारी फ़ीस बड़ी थोड़ी थी उस टाइम, लेकिन ये लोग अपना तो सारा स्टैंडर्ड बता देते हैं। कहते हैं कि मेरी, हम लोग अचार के साथ रोटी खाते हैं, हमारे घर में तो दाल कभी कभी बनती है। लेकिन जो हम लोग हैं ना, हम लोग इससे बहुत प्यार करते हैं सभी। हमारे ऐसे क्लास में ऊंच नीच नहीं है, हम लोग पैसे भी खर्चते हैं तो भी सभी खर्चते हैं।
तो सोनिया है, सोनिया जो है वो एक क्रिश्चियन लड़की है, उसके लंबे बाल हैं, उसमें भी मैं इंटरेस्ट लेता हूँ, उसको देख के मैं सोनिया सोनिया गाना गाता होता हूँ। तो एक आयरन है, आयरन आनंद नाम की लड़की है, तो वो बड़ी स्वीट सी है। आ, जैसे काजोल थी ना अपने टाइम में, लंबी सी पोनी बनाती थी, पतली सी थी, उस बिल्कुल ये उस टाइम में एटी एट में बिल्कुल काजोल की कॉपी थी। तो मेरी तो सिस्टर बनी हुई थी। तो इसका जो दो भाई इसने क्लास में बड़े इसके फ़ैन, मतलब इसके साथ ही रहते थे, वो हमेशा ही इसके साथ ही रहते थे। एक का नाम था संजीव, जिसको ये बहुत प्यार करती थी, उसका भाई था, और एक का नाम था सुरिंदर, वो भी इसका भाई बना हुआ था। और अब मैं आपके संजीव के बारे में बताता हूँ। संजीव भी हमारे क्लास में था, वो भी बारह साल का। ये सब हम लोग सब दस ग्यारह बारह के, तो लेकिन सिर्फ मैं ही था जो तेरह साल का था, ये भी बारह साल का है। इसका एक ब्रदर है, वो नीरज है, वो थर्ड क्लास में पढ़ता है। तो ये सारा अपने घर का काम खुद ही करता है। सुबह भी ये घर का सारा काम करके दोपहर तक की रोटी बना के फिर आता है ये स्कूल। संजीव इसकी मम्मी से कहता है मेरी मम्मी काम नहीं कर सकती बस। अब ये तो हमें पता नहीं क्यों नहीं कर सकती, लेकिन ये बेचारा अपने घर का सारा काम करता है। अब एक सुनील है, सुनील बंदा बड़ा मस्त है, वो बस खुशी रहता है, उसको कुछ पता ही नहीं चलता क्या हो रहा है क्लास में क्या नहीं हो रहा। हमारे साथ उसका मतलब जो मैचिंग होती है ना थोड़ी सी, वो नीचे डाउन हो जाता है, क्योंकि उसको ज़्यादा कुछ पता ही नहीं होता, हमेशा बड़बड़ करता है। चलो फिर भी क्लास में तो है ना, वो ग्यारह साल का है, छोटा है ये थोड़ा सा। तो इसका जो ब्रदर है उसका नाम है चंद्रशेखर, वो भी थर्ड क्लास में ही पढ़ता है। तो ये भी हम लोग भी, ये भी हमारा भाई जैसा ही है, आयरन का ब्रदर है ये, आयरन को भी सिस्टर मानता है ये। इसकी एक सिस्टर है चांदनी, मैंने बताया ना इसका एक ब्रदर है चंद्रशेखर, थर्ड क्लास में, चांदनी है वो भी इसकी सिस्टर है, वो भी थर्ड क्लास में है। एक हमारा है सुरिंदर। अब सुरिंदर जो है वो आयरन का भाई बना हुआ है। उसका रोज का काम है दोस्तों, वो आयरन का टिफ़िन चोरी करता है, उसके पराठे खा लेता है रोज़। और रो आयरन को तब पता चलता है जब उसका खाना पूरा खा जाता है। तो आयरन इसको इतना लड़ती इसके साथ, कहती है कि तू कम से कम मेरे लिए एक तो छोड़ देता, और ये भागना शुरू करता है रिसेस में। और फिर इसको आयरन पकड़ लेती है ना, तो ये आयरन को उठा के इतनी ज़ोर से घुमाता है और फिर रख देता है और फिर भागता है। फिर क्या अपनी जेब से पैसे निकाल के कहता है चल यार तू मेरे पैसे खर्च ले, लेकिन खाना कहता बड़ा टेस्टी था। इसको मतलब हम आयरन की जो मम्मी के हाथ के पराठे हैं ना, इसको बड़े पसंद थे। रोज़ ये सब होता था, टिफ़िन चोरी और ये सब। तो समय मतलब <clears throat> राखी पे मैंने आपको बताया कि राखी पे सिर्फ सब आते थे, सब एक दूसरे को राखी बांधते थे। जो हमारी टीचर थी उसने ये सब किया हुआ था अरेंज, बड़ा अच्छा। तो लेकिन मैं ही सिर्फ था जो राखी पे नहीं आता था, बाकी ये सब लोग जो राखी थे ना मतलब बड़े अच्छी तरीके से मनाते थे। लेकिन मैं जो आयरन वगैरह बाकी से थे ना, वो मेरे को <clears throat> ये राखी के अगले दिन राखी बांध देते थे, चलो वो भी ठीक है।
तो हम सब जो थे वो उस टाइम के बच्चे हैं जो अपने माँ बाप का कहना पूरा मानते थे। मैं सच बोल रहा हूँ, हम लोग उस टाइम के लोग हैं जो अपने माँ बाप का हमेशा कहना मानते थे। अब संजीव देख लो, अपनी मम्मी के लिए घर में पहले काम करता है, पूरे घर का झाड़ू पोछा करके खाना तक वो दोपहर का बना के आता है। हम लोग उस टाइप के बच्चे थे। तो मैं आप थोड़ा सा अपने बारे में भी बता दूँ, जो मेरी मम्मी है वो मेरे को उनके साथ बहुत ज़्यादा प्यार है, बहुत ज़्यादा। मैं सुबह सुबह लड़ाई करके आता होता हूँ क्योंकि मेरे पापा हैं, उन्होंने दूसरी शादी की हुई है, वो उसके साथ रहते हैं, तो आते हैं घर में, पर कभी कभी उसके साथ भी रह लेते हैं। तो मैं बहुत बुरी तरह सुबह लड़ाई करके आता हूँ, कुछ खा के नहीं आता। मेरी मम्मी पीछे ही आती है, तो पीछे आके क्या मेरे को पैसे दे, सुबह दे देती होती जाने से पहले, तो आके टिफ़िन देगी, कहे अरविंद खा लें, वो बहुत भोली है। और मेरा मेरी मम्मी के साथ बहुत ज़्यादा प्यार है। मैं अपने घर में एक ही एक लड़का हूँ और वारिस हूँ मैं। तो मेरी मम्मी का बस एक ही ज़िद है कि बेटा जल्दी से तू हो सके, जितनी जल्दी हो सके बिज़नेस संभाल ले। मैं समझता हूँ इस बात को और मैंने ऐसा जल्दी ही मैं बिज़नेस भी संभाल लूँगा। तो दोस्तों, अब मैं आपको सीधा बताता हूँ कि हमारा जो हम लोग सब एक साथ थे, बड़ा ही प्यारा टाइम था वो हमारा। जितने भी देर हम लोग साथ रहे, एट्थ तक हम लोग सब साथ रहे। उसके बाद आया टाइम अलग होने का। उससे पहले एक हमने सोचा था कि हम अलग होने से पहले, क्योंकि हमारा स्कूल सिक्स तक था, तो जो सेवन्थ थी वो हमारी मैडम ने ही बनाई थी कि हाँ मैं अपने बच्चों को सेवन्थ में भी पढ़ा लूँगी। फिर एट्थ जो थी वो भी मैडम ने बनाई थी। फिर जो नाइन्थ थी ना, नाइन्थ का जो नाइन्थ तो बेस होता है ना टेंथ का, फिर हमारा तो स्कूल एफिलेटेड नहीं था, इसीलिए मैडम कहती है कि एट्थ तक तो मैं इनको करा सकती हूँ, नाइन्थ फिर बेस है टेंथ का, बच्चों का बेस नहीं ख़राब होना चाहिए। इसीलिए मैडम ने हमें एट्थ तक बड़े प्यार से हम सब इकट्ठे रहे, भाई बहनों जैसे रहे। तो एट्थ में एक बार फिर हमें पता चल गया था कि अब हम सब अलग हो रहे हैं। तो दोस्तों ऐसा था, हम लोग सब खाना भी इकट्ठे खाते थे सिक्स से लेके अब तक। तो सिक्स क्लास से लेके अभी तक हम लोग खाना भी इकट्ठे खाते थे। तो जो पैसे, जो सबसे ज़्यादा पैसे होते थे मेरे पास, तो मैं सभी के साथ पैसे इकट्ठे मतलब खर्च करता था। हम लोग ना वो स्टफिंग सा होता है ना, जिसको पंजाबी में क्या बोलते हैं, छोले नहीं, that is called bhature chole, दा नहीं, कुलचे, कुलचे। हम्म, मेरी आदत थी कुलचे और टिक्की और गोलगप्पे बहुत खाता था मैं। तो मेरे साथ साथ पूरे मैं क्लास को खिलाता था और मैं कभी भी ऐसे नहीं बोलता था हाँ मैंने खिलाया कुछ भी हो। जो उनके पैसे होते थे ना, उसके भी हम वही खाते थे, वो भी हम लोग सब खर्चते थे। बहुत मज़ा आता था। जितनी देर हम लोग साथ रहे ना, हम लोगों ने इकट्ठे पैसे खर्चे। तो एक बारी जो हमारी मैडम थी ना, उसने आना नहीं था दो दिन, कहीं जाना था मैडम ने। हम सबको पता था, हम लोग सभी आए तो मैडम नहीं आएगी, हम बड़े खुश थे क्योंकि मैडम ही तो थी। सारा सुबह से लेके शाम तक दो बजे तक तो वो लेती थी क्लास, उसके बाद में छुट्टी होती थी। तो हम लोग दो दिन तक तो बिल्कुल रेस्ट पे थे। आज तो मैडम ने पूछ, कोई आई नहीं हमें पूछने वाला। तो लेकिन जो हमारे सर थे ना, हैरिसन सर थे प्रिंसिपल, उन्होंने जो हमारी जो आंटियाँ होती ना, झाड़ू पोछे करने वाली माइयाँ, उनको बोला, कहते कि ना इनके ऊपर नज़र रखना, बच्चे क्या करते हैं, सबसे बड़ी क्लास है ना, तो फिर उनको थोड़ा होता ही था इनके ऊपर नज़र रखना, क्योंकि हमारी जो क्लास थी ना वो थोड़ा पीछे की साइड में थी स्कूल की जाके, सब बच्चों की क्लासेस तो आगे आगे थी, तो हम लोग सबसे ज़्यादा शोर मचाते थे, इसलिए हमारे को सबसे पीछे वाली क्लास दी हुई थी। उस दिन क्या हुआ, दस बजे तक तो हम लोग ऐसे ही गप्पे मारते रहे, बैठे रहे। तो मेरे जो दोस्त थे ना, वो टिक्की टुक्की वाले सब मैंने दोस्त बनाए हुए थे, वो क्लास के सामने आके खड़े हो जाते थे। तो उनसे ही मैं ले लेके, और मैं कोई देखने वाला तो था नहीं, खिड़की से सामान लेके हम खा लेते थे पैसे दे के। उस दिन क्या हुआ, एक जो लड़की थी वो आयरन, क्या बोलती है, कहती है अरविंद तेरी और गीता की शादी करा दे हम लोग। और मैंने कहा हाँ हाँ चलो ये गेम खेलते हैं। तो एक जो सुरिंदर था वो पंडित बन गया। तो हम लोगों ने मतलब इन लोगों मेरी शादी कराई, तो संजीव भाग के पीछे गया पानी पीने के बहाने। वहाँ से जाके ना गार्डन था, क्योंकि चर्च था ना, चर्च के पास आसपास गार्डन फ्लावर्स वगैरह बहुत थे, तो वहाँ से फूल तोड़ के लेके आया। तो इसने क्या किया, सब लोगों ने हमारे ऊपर फूल डाले, थोड़ी सी आग जला के पेपर्स की, बाहर से हमने टिक्की वाले से माचिस भी ले ली थी, तो पेपर्स की आग जला के हमारे फेरे करवाए। फिर इन्होंने मतलब फूल फाल हमारे ऊपर डाले, फिर बाहर से मैंने खाना पीना लिया। तो उस दिन तो पार्टी हुई क्लास में। फिर मैंने क्या किया, लाडी जो था ना वो भी कभी-कभी आ जाता था, बाहर खड़ा हो जाता था। मैंने वो लाडी आया, मैंने उसको बोला यार जाके घर से टेप रिकॉर्डर लेके आ और दो गाने की कैसेट लेके आना। दोस्तों वो ना टाइम टेप रिकॉर्डर का था, कैसेट्स चलती थी उस टाइम, तो वो कैसेट्स जाके लेके आया, टेप रिकॉर्डर भी। हम लोगों ने डांस किया रिसेस में। जो इनके बहन भाई थे ना, एक आयरन की सिस्टर थी, आयरन का ब्रदर भी था स्कूल में, आयरन का छोटा ब्रदर भी था स्कूल में, तीन। तो अब बाकी संजीव जो था उसका भी एक ब्रदर था, और सुनील था उसका एक ब्रदर था, और उसकी सिस्टर भी थी। ऐसे करके जितने भी बहन भाई थे हमने उनको भी इनवाइट कर लिया। इनको हमने ये नहीं बताया आज हमारे क्ला, क्लास में शादी है, इनको भी पार्टी में खाना वगैरह खिलाया। तो अब इन लोगों ने क्या किया, इनको ना पता चल गया हमारे शादी शुदी हमने ऐसी करी है, तो इन लोगों ने मैडम को फ़ोन कर दिया ऑफिस से, बुला लिया अगले दिन। तो हमें पता नहीं था, हमारी मैडम को पता है, तो मैं हमने कहा अरे मैडम अगले दिन आ गए, तो हम थोड़े मतलब डर गए। तो कुछ नहीं है, हम लोगों ने प्रेयर वगैरह हुई सब कुछ, हम लोग क्लासेस में आए, मैम को हमने गुड मॉर्निंग विश किया, सबको मैडम ने बिठाया, मैम खुद भी बैठ गए। तो बातें बूतें करी करते मैडम थोड़ा बोलती ऐसा करो सबसे पहले पंडित खड़ा हो जाए। <laughs> हम लोग सारे हैरान। फिर बरातियों को खड़ा किया, फिर दूल्हा दुल्हन को खड़ा करके उठक बैठक निकलवाई। और फिर हम सबने सॉरी भी मांगी। मतलब हमारे क्लास में था ना बहुत ज़्यादा प्यार था टीचर के साथ भी हमारा। चलो दोस्तों, अब मैं सेशन उसमें आते, आता हूँ जिसमें हम लोग अलग हुए थे। तो दोस्तों लास्ट जो हमारा था ना वो क्रिसमस प्ले था। तो मैम ने कहा कि इस प्ले में सभी लोग आप सेलिब्रेट मतलब वो करोगे, प्ले में हिस्सा लोगे। हाँ, तो मैंने, हम लोगों ने सभी ने हिस्सा लिया। तो मैं जो था, मैं, मैं अपनी क्लास का तो बॉस ही माना जाता था उस टाइम। तो मैं, मेरे को उस टाइम ना ब्रेक डांस बड़ा फेमस था। मैंने कहा कि मैं तो ब्रेक डांस करूँगा। मैम ने कहा कौन से गाने पे करोगी? टेप रिकॉर्डर तो मैं ले आया था घर से, क्योंकि हमारा मतलब प्ले था तो उससे प्रैक्टिस होती ना, प्रैक्टिस होती है, तो मैं प्रैक्टिस पे लेके आ जाता था टेप रिकॉर्डर। तो मैंने गाना चुना, वो पुराना गाना ना, या आपको शायद याद होगा, डिस्को भांगड़ा, आँख मिली और दिल धड़का, वो तड़पी और मैं तड़पा, ऐसे डिस्को भांगड़ा ऐसे करके गाना है। मैंने उस पर प्ले किया। तो आयरन जो थी उसने एक हवा हवा गाना है पुराना, तो उस पर मतलब डांस किया। तो जो सुरिंदर और संजीव और सुनील थे हमारी क्लास के, उन्होंने भांगड़ा किया भांगड़ा टीम के साथ। बहुत बड़ी टीम थी वो, ग्यारह बारह लड़कों की थी। उन्होंने बहुत ही क्लासिक भांगड़ा किया, पूरा ड्रेस वगैरह पहन के। मुझे आज भी याद है सुरिंदर ने येलो ड्रेस पहना हुआ था और वो सारा जो भांगड़े का जो ड्रेस होता है वो वाला बहुत ही अच्छा लग रहा था। भांगड़ा उनका बहुत अच्छा लगा। तो उसके जो जिन्होंने डायरेक्ट किया था, जिन्होंने उनको भांगड़ा सिखाया था, उनका नाम भी मैं आपको बताऊं, उनका नाम है कंवल सर। कंवल आए थे सिखाने के लिए। तो जो लड़कियां थी उन्होंने, जो गीता मैंने आपको बताया, गीता और सोनिया, इन लोगों ने गिद्दे में पार्ट लिया था। तो ये टाइम था हमारे अलग होने का, तो क्रिसमस प्ले। उसके बाद फिर हमारे एग्ज़ाम्स हुए। फिर जब एग्ज़ाम्स हुए तो दोस्तों उसके बाद में हम लोग मतलब एग्ज़ाम्स के बाद में हम सभी को पता था हम लोग सब अलग हो जाएंगे। तो वो भी दिन था जब सभी बच्चे फॉर्म भर रहे थे नेक्स्ट स्कूल जाने की। स्कूल का नाम है Ewing Christian senior secondary high school. ये बहुत बड़ा स्कूल है, तो इसमें भी मतलब आर्ट्स वगैरह, मेडिकल सब कुछ है। इस आज के डेट में तो सब कुछ है, उस टाइम में प्लस टू थी। तो सभी बच्चे फॉर्म्स भर रहे थे, बार बार स्कूल में जा रहे थे, फिर इधर आ रहे थे, तो इन्होंने ये बोला यहाँ साइन करो, वहाँ साइन करो। मैं सबको देख रहा था।
तो मुझे पता चल गया था कि ये सब जा रहे हैं तो मैंने डिसाइड किया था कि मैं नहीं जाऊँगा, क्योंकि मुझे अपने पापा का बिज़नेस संभालना था ना, इसलिए मैंने ये सोचा कि नहीं, मैं नहीं जाऊँगा। तो मेरे साथ ही संजीव भी खड़ा था। मैंने संजीव को बोला, चल तू तो जा। तो संजीव कहता, नहीं यार, मुझे घर का काम करना है, तुझे पता है मम्मी से नहीं होता। पता नहीं क्या बात थी दोस्तों, हमें तो आज तक नहीं पता ये संजीव जो था वो घर का काम क्यों करता था। ये घर का काम पूरा करके खाना खुना बनाकर ही आता था और ये बड़े स्कूल इसने ज्वाइन नहीं किया। कहता जो मेरी मम्मी है ना उससे काम नहीं होता, मेरे को करना है तो मेरी मम्मी ज्वाइन भी नहीं करने देगी और कहता मैंने करना भी नहीं है। बाकी सब मुझे कहते रहे, आजा अरविंद आजा, चल तू भी फॉर्म भर, जल्दी आ। मैंने कहा हाँ हाँ तुम लोग करो, मैं आता हूँ। मैंने उनको कुछ पता नहीं चलने दिया कि नहीं मैं नहीं आ रहा। सिर्फ एक मेरी टीचर थी उसको पता था, लेकिन आज तो वो भी सब बच्चों के साथ कभी ऑफिस में जा रही थी, कभी दूसरे स्कूल में जा रही थी। मतलब दूसरा स्कूल हमारे स्कूल के पास ही था, सेंट थॉमस के पास ही है वो। तीनों स्कूल, हम तीनों स्कूल पास पास थे। तो मैं देख रहा था बहुत फास्ट फास्ट काम हो रहा था। इतने में मेरा ड्राइवर आया लाडी, फिर मैं उसके साथ हो लिया। तो दोस्तों जो नाइन मतलब इन्हीं बिटवीन में जो 1996 में लास्ट टाइम जो था, सॉरी 1994 में जो थी, इन सभी मेरे फ्रेंड्स की प्लस टू कंप्लीट हुई और 1990 में इन लोगों ने नेक्स्ट स्कूल ज्वाइन किया था। 94 में इन सभी की प्लस टू ख़त्म हुई। फिर 1996 में जो संजीव था वो लास्ट टाइम आयरन से मिलने गया। बहुत खप करता था वो, हंसते रहते थे हम लोग सारे, लेकिन वो अकेला ही गया था उस टाइम, आयरन ने बताया था। तो 96 में वो पहली बार लास्ट टाइम आयरन के पास गया। उसके वन वीक बाद, अगले मतलब एक ही हफ्ते के बाद में उसकी डेथ हो गई। तो उसके बाद में मैंने थोड़े सा मतलब बीच इन्हीं बीच, बीच में थोड़े गैप में मैंने गीता से मतलब मेरा था कि मैं गीता के साथ मैरिज कराऊंगा, क्योंकि मेरी मम्मी ने भी अब मेरे पे, मैं बड़ा हो गया था तो मेरी मम्मी ने भी मेरे पे फोर्स करना शुरू कर दिया, बेटा अब शादी करवा ले। तो मैंने गीता का नाम लिया, मम्मी को पता था गीता के बारे में सब। तो मेरी मम्मी कहती तो गीता की शादी ना हो गई हो। मैंने कहा नहीं, मैंने कहा गीता वैसे ही पवित्र होएगी जैसे वो पहले थी। गीता था ना उसका नाम, इसीलिए, क्योंकि लोग तो गीता पे हाथ रख के कस्में खाते हैं, उसका तो नाम ही गीता था, इसीलिए। तो मैं सुरेंद्र को साथ लेके गया गाड़ी में। मैंने कहा चल यार, सुरेंद्र तो डर रहा था, कहता कहीं मोहल्ले वाले पकड़ के मारे ना। उस टाइम में तो ऐसे ही होता था ना, अगर किसी लड़की से बात भी कर लो तो मोहल्ले वाले मिलके मारते थे उसको, बंदे को। तो हम लोग तो थे भी छोटे छोटे लड़के, मतलब इतने बड़े भी नहीं थे हम लोग, इक्कीस बाईस साल के होंगे हम लोग। तो सुरेंद्र डर रहा था, कहता यार उसके घर चलते हैं ना। मैंने कहा नहीं यार रुक जा। तो इतने में गीता सामने आई। गीता ने मेरे को देख तो लिया पर उसने लोगों के सामने शो नहीं किया कि वो मुझे जानती है। ये मैंने फटाफट एक कागज़ पे जो मैं पहले से ही लेके आया हुआ था पेन, मैंने उसको कुछ लिख के दिया। मैंने कहा तू मुझसे शादी करेगी?
बस मैंने वो कागज़ का वो बना के ना रैप मतलब ऐसे कागज़ को अपने हाथ में ऐसे गोला सा जिसे बनाते ना, ऐसे बना के उसके सामने फेंका, उसने उठा लिया। मुझे पता चल गया इसकी हाँ हो गई है। तो फिर मैंने इसके साथ मतलब मंदिर में जाके मैंने बात करी मैंने उससे। फिर मैंने कहा कि चल तू मंदिर में भी, मुझे पता था कि यार इसके घर वाले इतना एफर्ट नहीं कर सकेंगे, क्यों इतनी बड़ी शादी शादी मतलब मैं तो अपने घर का एक ही एक लड़का था, तो मेरे ऑब्वियसली मेरे पेरेंट्स ने तो मतलब धूमधाम से करनी थी शादी, लेकिन मेरे को गीता का घर का भी ख्याल था, तो मैंने एक मंदिर में शादी कर ली और सीधा गीता को घर लेके चला गया। मैंने कहा मम्मी हमने शादी कर ली। मम्मी कहती पागल लड़के, कहीं इसके घर वाले पीछे ही ना पड़ जाएं, तुझे पता नहीं है क्या क्या हो जाता है। तो मैं फिर गीता को घर छोड़ के, अपने घर छोड़ कर ही सीधा मैं मतलब गया उसके घर में। तो इसने मेरे मामा जो थे उन्होंने उनके पापा से बात की कि ऐसे ऐसे मेरे पागल बेटे ने ना ऐसे कर लिया, हमें माफ़ करना। लेकिन वो इतने अच्छे और स्वीट लोग थे ना, मुझे तो ऐसा लगता था जैसे गीता ने अपनी मम्मी को पहले से ही बताया हुआ हो। तो पर मतलब फिर भी उन्होंने हाँ बोल दिया, कहते कोई बात नहीं। फिर मैं हमारे घर में फंक्शन हुआ, उनके घर वालों को भी बुलाया, बड़े अच्छी तरीके से फिर हमने शादी करी। तो गीता को मैंने ढेर सारे कपड़े लेके दिए, ढेर सारे गहने लेके दिए। फिर मेरे दोस्त जब आते थे ना तो देखते थे कि इतने गहने मैं उसको पहनाता था, सारी दुनिया देखती थी गीता की शान को। मैंने कभी नहीं उसको हर्ट किया कि हाँ मैं तुझे ऐसे घर से लेके आया। लोग ये सोचते थे कि मैंने गीता को सहारा दिया, गलत सोचते थे। मैं ये सोचता हूँ कि मुझे गीता ने सहारा दिया, सच तो यही है। गीता ना होती तो मैं पता नहीं कैसे भटकता ही रहता। बहुत ही अच्छी लड़की, उसने मेरा ज़िंदगी में बहुत साथ दिया। तो मैं एक और इंसिडेंस आपके साथ शेयर कर लूँ। 2020 में जो हमारा दोस्त सुरिंदर था, जो बेहद हंसमुख था, उसको दुनिया ने इतने दुख दिए कि 2020 में उसकी डेथ हो गई। जो लोग इतने हंसते हैं ना, वो बड़े सॉफ्ट हार्ट के होते हैं, पता, दिल उनका बड़ा सॉफ्ट होता है। तो लोग ये बात समझते नहीं हैं। जब मर जाता है ना, सब लोग कहते हैं अरे यार लड़का बड़ा अच्छा था या लड़की बड़ी अच्छी थी। ये नहीं सोचते कि हाँ वो कितने दुख में था। तो उसकी डेथ हो गई। तो मैं अपनी स्टोरी क्लोज़ करने से पहले एक बार अपने दिल से शोक जाहिर करता हूँ अपना कि मुझे संजीव का और अपने दोस्त सुरिंदर का बेहद दुख है। तो दोस्तों, ये मेरी सक्सेसफुल लव स्टोरी थी जिसके साथ मेरी शादी हुई, जिसको मैंने बचपन से ही प्यार किया, उसी लड़की के साथ मेरी शादी हुई और उसने पूरी ज़िंदगी मेरा साथ दिया। आज मेरे पास मेरे बच्चे हैं और मैं एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन हूँ, क्योंकि मैं पहले से ही अच्छे घर का था, तो मैंने अपने बिजनेस को और बढ़ाया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने मेरी कहानी को सराहा होगा। तो मेरी कहानी सुनने के लिए, यहाँ तक साथ देने के लिए आपका बड़ा thanks.
तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस स्टोरी ने आपको पूरा एंटरटेन किया होगा। तो दोस्तों, हम आ, आने वाले टाइम में भी आपके लिए अच्छी से अच्छी स्टोरीज लाते रहेंगे, आपका ऐसे ही Entertainment करते रहेंगे। तो दोस्तों, एक लाइक तो उसके लिए भी बनता है जो राइटर है और जिसकी मेमोरी इतनी वीडियोजेनिक है कि उसको एक एक चीज़ याद थी। उसके लिए एक thanks तो ज़रूर बनता है। प्लीज़ आप मेरी इस कहानी को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आप मेरे को अपनी फ़ोटोज़ भेजना चाहते हैं जो मैं अपने वीडियो में मतलब रखूं, तो आप मेरी फेसबुक आईडी जो है ईडन आर्नल्ड के नाम से है, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं इस आईडी पे। तो दोस्तों, मेरी स्टोरी सुनने के लिए thank you so much. आपका सभी टाइम हमेशा अच्छा जाए, आपके साथ आपकी जो लव वन है, डियर वन है, हमेशा आपके साथ रहें, आपकी जो सराउंडिंग है वो हमेशा प्यार से भरी रहे। Thank you so much, God bless you.